पांच वर्षिय फेजान हत्याकान का संसनिक हैज खुलासा हुआ है अब प्राकरतिक करत्यकर बच्चे की हत्या की गई थी आरोपी सोहेल और उसकी बहन को गिरफतार कर लिया गया है दो सो से ज्यादा मकानों की सर्चिंग, हजार वहनों की जाच, सो से अधिक लोगों से पुछताज और करीब सो पुलिस कर्मियों की टीमों द्वारा लगातार की गई मेहनत के बाद आखिरकाल पुलिस ने पांच वर्षी बालक फेजान के हत्या के रहस्य को सुलजा लिया है फेजान की हत्या उसी के पड़ोसी युवक सोहेल ने बालक के साथ अप्राक्तिक कत्य करने के बाद की थी, हत्या के सबूत बिटाने में उनकी बेहन कश्मीरा ने उसका साथ दिया था, पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरत्तर कर लिया है, पुलिस उपमहान रिक्षक गोरो राजपूत ने कंट्रोल रूम पर आया जित एक भीड भरी प्रेसवारता में इस संसनी खेट हत्या कान का खुला सा किया, इस मोके पर एसपी गोरो तिवारी के साथ अनेक पुलिस अधिकारी मौजूद थे, राजपूत ने बताया कि विगत 13 अप्रेल को हाट की चो किया, लेकिन कई कोशिशों के बावजूद उसका कोई पता नहीं मिल पाया, पुलिस की सर्चिंग जारी रही, घटना के करीब 10 दिन बाद फेजान का सव एक बोरी में बंधा हुआ, उनके घर के निकट के नाले में बरामत हुआ, फेजान का सव सामने आने के बाद पुलि पिलो टेप चिपके होने से आकसिजन की कमी कारण हुई थी, पोस्टमाटम में यह भी संभावन अजदाय गई थी कि उनके साथ अप्राक्रतिक कत्य क्या गया है, पुलिस ने बारी की से सगन जांच प्रारंब की बालक का शव बोरे में मिला था और इस बोरे में सिलाई के उपयोग की जाने वाली रंगिन धागे भी बरामत हुए थे, इन शाक्षों की विग्यानिक तरीके से जांच की गई, आसपास के जिन इस्थानों पर टेलरिंग का काम किया जाता है, उनके घरों के सर्चिंग और पूस्ताज भी की गई थी, डियाईज राजपूत ने बत तक फेजान के सव को अपने घर की वाशिक मसीन में छुपा दिया था, फेजान का सव वाशिक मसीन में छुपा होने की जानकारी सोहिल की बेहन कश्मीरा को मिल गई थी, बाद में कश्मीरा और सोहिल ने मिलकर फेजान के शव को फिर से दो नए बोरों में पेक किया और इन उननीस वर्सक और उसकी बेहन कश्मीरा पती शाकीर निवासी खजराना इंदोर हाल मुकाम चोकी रतलाम को गिरत्तार कि इनके विरुद्ध हत्या साख से मिटाने का पर्यास जिसी धाराओं के साथ पासको एक्टे के तहट भी मामला दर्ज किया गया डियाई जी राजपूत में बताया कि अध्यांत जगन्य कोटी का अपराद है इसलिए इसे फास्ट ट्रेक में रखा जाएगा और उसे शिग्राते शिग्र कड़ी से कड़ी सजय दिलाई जाएगी उसके पड़ोश को रहने वाले सोयल ने की थी और हत्या का मकसद जो था वह आतस्मिक उत्पेजना जो उसने पॉन क्लिपिंग के द्वारा अपने घर में देखी थी यह घर में बिल्कुल समय अकेला था इसने बच्चे को बाहर खेलटा हुआ देखा खेलने के पश्चाथ इसने बच्चे को बहाने से घर में बुलाया घर में पुराने के को अपने घर की वाशिंग में रख दिया है कि कंसिस्टेंट की यह आदमी पुलिस को गुम्रा करता था गुम्रा करने की बड़ा काश्टा यह थी कि यह बच्चे के फृतक के फादर के साथ में सूपियों के डेले पे जा रहा था सर्चिंग में शामी हो रहा था पैंप्रें कि अब पुलिस ने इसको मारक चौक ठाने बुलाया था तब इसकी